सच्चा मित्र, एक नैतिक कहानी। एक समय की बात है, एक गाँव में दो दोस्त रहते थे, Raju और Sunil। वे दोनों बचपन से ही बेहद अच्छे दोस्त थे। वे हमेशा एक दूसरे के साथ खेलते और पढ़ाई करते थे। एक दिन गाँव में एक मेला आया। ये मेला गाँव के लोगों के लिए एक बड़ा त्योहार था। Raju और Sunil भी मेले के लिए उत्सव में भाग लेने का निर्णय लिया। मेले में वे बहुत सारी गतिविधियों का आनंद उठा रहे थे। एक वक्त आया जब वे दोनों एक गोली मिठाई की दुकान पर खड़े हो गए। वहाँ उन्होंने देखा कि मिठाई वाला बहुत सस्ती गोलियाँ बेच रहा था। एक गोली की कीमत केवल एक रुपये थी। Raju ने अपनी माता के पास रुपये थे, लेकिन Sunil के पास केवल पांचास पैसे थे। उसने अपने मित्र से कहा, Raju, मुझे इस सस्ती गोली की एक पैकेट खरीदना है, लेकिन मेरे पास सिर्फ पांचास पैसे हैं। क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो? Raju ने दोनों का हाथ पकड़ा और कहा, Sunil, तुम मेरा सच्चा मित्र हो, मैं तुम्हारी मदद ज़रूर करूँगा। फिर वह अपनी माता से रुपए मांगने गए और उन्होंने Sunil के लिए गोलियाँ खरीदी। Sunil थोड़ी देर बाद अपने मित्र के साथ मिठाई की गोलियों का स्वाद लिया और बहुत खुश हो गए। बदले में Sunil ने अपने मित्र Raju से वादा किया कि वह कभी भी उसकी मदद के बिना किसी भी मुश्किल में नहीं पड़ेगा और वे हमेशा सच्चे दोस्त रहेंगे। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि सच्चे दोस्त हमारे जीवन में अत्यधिक मूल्यवान होते हैं। वे हमारी मदद करते हैं और हमें कभी भी अकेला नहीं छोड़ते। इसी तरह हमें भी अपने दोस्तों के साथ सच्चाई और ईमानदारी से व्यवहार करना चाहिए और उनकी मदद करने का अवसर प्रदान करना चाहिए।